जाने माने बिजनेसमैन Kumar Mangalam Birla के Aditya Birla Group ने Mumbai में एक और महंगा घर खरीदा है। दक्षिण Mumbai के अपस्केल Carmichael Road के पास ये बंगला भी दूसरे बंगले की तरह आलीशान है। कितनी है इसकी कीमत और क्या है खासियत, ये सब हम आपको इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं। हेलो welcome, मैं हूं श्रेया ठाकुर और आप देख रहे हैं biztak. आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं biztak प्रीमियम की। biztak का प्रीमियम आ गया है। biztak प्रीमियम मेंबरशिप में तीन प्लान होंगे, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम। सिल्वर प्लान में हर सुबह मार्केट ओपन होने से पहले मिलेगा market newsletter, live chat में सवालों के जवाब भी मिलेंगे। सबसे पहले सिल्वर सब्सक्रिप्शन लेने वालों को देने होंगे मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीना। गोल्ड ज्वाइन करेंगे तो अलग से हर महीने बिज़चैट पर आप कर सकते हैं एक्सपर्ट्स और एंकर्स के साथ बात और पोस्ट मार्केट लाइव स्ट्रीम से जुड़ने का मौका भी मिलेगा। हर वीकेंड मार्केट स्कैन मिलेगा। प्लैटिनम प्लान पर चलते हैं अब। सिल्वर और गोल्ड के फायदे के साथ प्लैटिनम मेंबर्स को हर तिमाही एक्सपर्ट्स के साथ वेबिनार से जुड़ने का मौका मिलेगा। यहाँ मिलेगा पोर्टफोलियो डॉक्टर और इवेंट्स तक का एक्सक्लूसिव लाउंज एक्सेस। तो फटाफट ज्वाइन कीजिए यूट्यूब पर biztak प्रीमियम। ज्वाइन करने के लिए biztak के यूट्यूब पेज पर जाइए, होम पेज पर मिलेगा ज्वाइन बटन, इसे क्लिक करें और अपनी पसंद वाला प्लान चुनें और बस हो गया काम। बात कर रहे थे हम Aditya Birla Group की। Aditya Birla Group की कंपनी B G H Properties ने Mumbai के पॉश इलाके में एक बंगला खरीदा है। सनी विले नाम के इस बंगले की कीमत दो सौ बीस करोड़ रुपए बताई जा रही है। इसकी लोकेशन है दक्षिण Mumbai का अपस्केल Carmichael Road. ये बंगला अठारह हजार चार सौ चौरानवे वर्ग फीट में फैला बताया जा रहा है। इसमें एक सौ नब्बे स्क्वायर फीट की तो सिर्फ पार्किंग ही है। ये ग्राउंड प्लस टू property है, यानी ये आलीशान बंगला तीन मंजिल का बना हुआ है। हालांकि बंगला काफी पुराना है जिसे रेनोवेट किया जाएगा। सबसे खास बात यह है कि इसके लिए तेरह दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए की स्टाम्प ड्यूटी चुकाई गई। इस, इसे एनरी खरशेदजी दुबाश ने खरीदा था। इसके अलावा पहले खरीदा गया Jatia House भी काफी लोकप्रिय है। Kumar Mangalam Birla ने दो हज़ार पंद्रह में Little Gibbs Road Malabar Hill में प्रतिष्ठित Jatia House को चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए में खरीदा था। ये एक दो मंजिला बंगला था और इसमें कई खुली जगह और पार्किंग एरिया था। पच्चीस हजार वर्ग फीट में बना घर होमी भाभा के घर से कुछ ही दूर पर स्थित है, जो दो हज़ार चौदह में तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए में बेचा गया था। बीते दिनों Kumar Mangalam Birla तब सुर्खियों में आए थे जब उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। व्यापार और उद्योग क्षेत्र में उन्हें उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्हें ये सम्मान दिया गया। Kumar Mangalam Birla इस सम्मान को हासिल करने के साथ ही बिरला परिवार में पद्म पुरस्कार पाने वाले चौथी हस्ती बन गए। इससे पहले उनकी मां राजश्री बिरला को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दादा बसंत कुमार बिरला को पद्म भूषण पुरस्कार मिला था। वहीं उनके परदादा धनश्याम दादा बिरला पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित हुए थे। इस अवार्ड को ग्रहण करते हुए Kumar Mangalam Birla ने कहा था कि राष्ट्र निर्माण और ट्रस्टीशिप की भावना से मेरे परिवार को पीढ़ियों से दिशा दिखाई है। ये सम्मान हासिल करना बेहद सुखद है। उन्होंने कहा कि Aditya Birla Group ने जिंदगियों को समृद्ध करने में जो भूमिका निभाई है, ये अवार्ड उसे मान्यता देता है। इस अवार्ड के बाद अब नया बंगला खरीदने को लेकर Aditya Birla Group की चर्चा हो रही है। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।